दोस्तों साउथ इंडस्ट्री में ऐसे बहुत से अभिनेता हैं जिन्होंने नायक और खलनायक दोनों की भूमिका निभाई हैं और उन्हीं अभिनेताओं में प्रकाश राज का नाम भी शामिल होता है। लेकिन दोस्तों आप प्रकाश राज के बारे में तो सब जानते हैं पर क्या आप इनकी बेटी के बारे में जानते हैं कि वो कौन हैं कैसी दिखती हैं और क्या करती हैं अगर आप इनकी बेटी के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ वीडियो के एंड तक बने रहें सा साथ ही टॉलिवड इंडस्ट्री के इस दमदार कलाकार के लिए आप हमारी विडियो को लाइक करना ना भूलें। साथ के अभिनेता प्रकाश राज का जन्म 26 मार्च 1965 को हुआ था। ये फिल्मों में अपने नायक और खलनायक के भूमेका को निभाने के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने सेंट जोजिफ बॉइज हाई स्कूल बैंगलोर से अपनी पढ़ाई पूरी की है। और सेंट जोज में काम किया। कंणर्ड टेलेविजन उद्योग और कंणर्ड सिनिमा में कुछ वर्षों तक काम करने के बाद इन्होंने हिंदी फिल्मों में अपना कदम रखा। और फिल्म हिटलर से इन्होंने बॉलिवुड इंडस्री में अपना डेब्यू किया। इस फिल्म में इनके के काम को खूब पसंद किया गया और आज ये टॉलिवुड और बॉलिवुड दोनों का ही जाना माना नाम है प्रकाश राज एक सफल अभिनेता होने के साथ सफल निर्देशक भी है ये अब तक कई तेलगू तमिल और कंणड फिल्मों को निर्देशित कर चुकी है दक्षिन भारतिय सिनिमा से कमल हासन के बाद प्रकाश राज पहले ऐसे कलाकार हैं जिन्होंने हिंदी सिनिमा में अपनी छाप छोड़ी है 39 साल के करियर में इन्हें अब पांच बार राश्ट्रे पुरुसकार से नवाजा जा चुका है लेकिन अगर बात करें इस दमदार खलनाय की बेटियों के बारे में तो इनकी बेटियों का नाम मेगना और पूजा है जो इनकी पहली पतनी ललिता की बेटिया है बात करें इनकी बड़ी बेटी मेगना की तो ये अभी पढ़ाई कर रही है और अपने पिता की ही तरहा इन्हें आक्टिंग का भी काफी शौक है वही प्रकाश राज की दूसरी बेटी पूजा भी पढ़ाई कर रही है लेकिन इन्हें आक्टिंग में बिल्कुल भी रूची नहीं बलकि ये खुद को लाइम लाइट से बहुत दूर रखती है पर अगर बात की जाए इन दोनों की खुबसूरती की तो ये खुबसूरती के मामले में किसी भी अभिनेत्री से कम नहीं है जैसा कि आप इन तस्वीरों में भी देख सकते है तो दोस्तों आपको प्रकाश राज की कौन सी बेटी सबसे ज्यादा खुबसूरत लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं साथ ही बॉलिवूड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी अमेजिंग वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें